फैक्ट नंबर एक,
गाइस, भारत में एक ऐसा अद्भुत शिवलिंग है जिसकी पूजा सिर्फ हिंदू ही नहीं बल्कि मुस्लिम भी करते हैं। जी हां गाइस, Uttar pradesh गोरखपुर से पच्चीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित झारखंडी नाम के इस शिवलिंग की पूजा मुस्लिम भी करते हैं, क्योंकि इस अद्भुत शिवलिंग पर उर्दू भाषा में एक कलमा लिखा है जो कि मुस्लिम धर्म में बहुत पवित्र माना जाता है। दरअसल जब मोहम्मद गजनवी भारत आया था तो गजनवी ने अपनी सेना से शिवलिंग को तोड़ने के लिए कहा, लेकिन किसी को भी इसमें सफलता नहीं मिली, क्योंकि वो जितनी गहराई में शिवलिंग खोदते थे शिवलिंग उतना ही बढ़ता चला जाता था। यहां तक कि गजनवी ने भी इस शिवलिंग को तोड़ने का खूब प्रयास किया, लेकिन वो भी इसमें कामयाब नहीं हो पाया। तो उसने गुस्से में आकर शिवलिंग पर एक कलमा गुदवा दिया ताकि हिंदू इसकी पूजा ना कर सकें। लेकिन ऐसा करने से यह शिवलिंग और भी ज्यादा प्रसिद्ध हो गया और हिंदुओं के साथ साथ मुस्लिम भी इसकी पूजा करने लगे।
फैक्ट नंबर दो।
योगी राज में नए नवेले दूल्हा दुल्हन की बल्ले बल्ले हो गई है। जी हाँ गाइस, आप ठीक सुन रहे हैं। यूपी सरकार अब अपने युवाओं के लिए एक ऐतिहासिक कदम उठाने जा रही है, जिसमें वो शादी करने वाले नवविवाहित जोड़ों को उनकी योग्यता के मुताबिक नौकरी देगी। लेकिन ये फायदा केवल उन्हीं लोगों को मिलेगा जो मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना में शामिल होकर ही अपनी शादी करेंगे। मतलब कि एक तरह से देखा जाए तो यूपी वालों की चांदी ही चांदी हो गई है, क्योंकि सरकार पहले तो सामूहिक विवाह योजना के तहत आपकी शादी का खर्चा उठाएगी और उसके बाद आपको आपकी काबिलियत के हिसाब से नौकरी भी देगी। गाइस, क्या आपको पता है कि हम भगवान की पूजा अर्चना दोनों हाथ जोड़कर ही क्यों करते हैं, किसी और मुद्रा में क्यों नहीं करते? तो चलिए आज इसके पीछे की योगिक साइंस जानते हैं। दरअसल हमारे शरीर में बहत्तर सौ नाड़ियां हैं, जिसे दो अलग अलग भागों में बांटा गया है। इसका एक भाग पिंगला कहलाता है तो दूसरा भाग ईडा। और ये उसी तरह है जैसे भगवान शिव की अर्धनारीश्वर रूप, जिसमें शिव और शक्ति दोनों का वास होता है। दोनों की ही अपनी अपनी एनर्जी होती है। इसी तरह से जब हम हाथ जोड़ते हैं तो ये फ्लो साइकिल पूरा हो जाता है और हम ऐसी अवस्था में पहुंच जाते हैं जहां हम भगवान की पूरी मन और श्रद्धा से पूजा अर्चना करते हैं।